में सबसे पहले बात कॉंगर्स की करेंगे केंदु शासित प्रदेश जमू कश्मीर में कॉंगर्स को एक और जटका लगा है अंदरूनी मदभेद में कमी नहीं आ रही है आप डीडी सी मनकोट चौधरी इमरान जफर ने भी इस्तीफा दे दिया है घुलाम नभी आजाद के स वकार रसूल वानी की नियुक्ति को लेकर स्थानिय नेताओं में मतबेद बढ़ा है यही वज़े थे कि इस से पहले कॉंग्रेस के पूर्व विधायक गुलजार वानी ने भी राज्य चुनाव समिती से त्याग पत्र दे दिया था जबकि मुहम्मद अमीन बट चौधरी अकरम ने भी समितियों से इस्तीफा दे दिया हाजी अब्दुरशीद डाद ने कॉंग्रेस की मूल सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है और कॉंग्रेस के साथ अपना लंबा संबंध तोड़ दिया है तो इस तरह से यह देखा जाए कि कॉंग्रेस की अंदरूनी कले लगत लगतार बढ़ती हुई दिखाई दे रही है यानि रस्ता कशी जो है वो जारी है इस बीच पार्टी लीडर्शिप की तरफ से कोई बड़ा फैसला सामने आने की उम्मीद भी जाहिर की जारी है देखना ही होगा कि इन्हें किस तरह से बचाया जा सकता और कैसे पार्टी को ए एक दरेशाता है और दिखाता है कि कांगरस में कितनी जबरदस लड़ाई चल रही है जब से कई महीनों से मशेकत की जो कॉंगर्स हाई समान ने उन्होंने अलग-अलग मिटिंग ये कि आजाद ग्रूप के लोगों से अलग बात हुई, मीर ग्रूप के लोगों से अलग बात हुई, इवनके तीसरा दड़ा भी है सैफ्टिन सोर्स का, जिसके भी कुछ खामी है, उनके अलग से बात हुई, फि लेकिन किसको उनके बदले लाए जाएगा, उस पर बात नहीं बन पाई, उसके बाद फाइनले जब वकार रसूल को किया, तो उसके बाद आपने देखा किस तरह से इस्तितू का दोर, जो है, रिजुनेशन का दोर चलता रहा, लेकिन कितनी बड़ी, जब से कमीटी जब से नए प्रेजेंट के एलेक्शन हुआ, और कोई कमीटी है, जिसमें डिस्ट्रणी कमीटी है, कॉर्डिनेशन कमीटी है, कैम्टेनिंग कमीटी है, एलेक्शन मैनिफेस्टो कमीटी है, बहुत साई कमीटी का गठन किया गया, और कोशिश की गई है कि आजाद ग्रूप के और कोशिश की गई हाई कमान की तरफ से कि सभी को खुश किया जाए लेकिन बात नहीं बन पाई है और जिस तरह से रिजमेशन का दोर चल रहा है जब से यह नए अज्डेक्स जो बने हैं वाकार उसके बाद जो कमीटीज बने हैं और उस कमीटीज में दोनों तरफ से जब गुल होंने जिया है चोदरी इमरान ने तो यह उसी को दर्शाता है कि जो आजाद ग्रूप के लोग है वो बहुत नाराज है जिए कल जिस तरह से वहां पे फंक्शन भी हुई उनको जो नए अटेक्श हैं वकार रसूल है उनको रखमकार रसूल वानी उनको वहां पे प्रतिब में जो स्रीनगर में कल हुई जो प्रोग्राम कल हुआ उनको वेलकम करने में उसमें कोई भी आजाद ग्रूप के लोग नहीं थे मुहमद अमीन बाद जो दिवसर के हैं वो नहीं थे उसमें इसे करा खुद सहिफुदीन सोज इसकरा मैंने कहा कि यह तीसरा दड़ा है वो भी नहीं थे तो कॉंग्रिस में बहुत जादा गड़बट चल रही है इवन कि मैं आपको बता हूं जो जी एमीर ग्रूप है जी हालां कि वो अब हाइकमान के कहने पे वो कर रही है वकार रसुल को थोड़ा समर्सन दे रहे हैं लेकिन उनके भी लोग बहुत जादा नारा देखे जा रहे थे वकार रसुल वानी को और खुशी का भी इजहार करते हो देखे जाते लेकिन आपने का कि कल की घटना हुई कल जो बाक्या हुआ कि सैफुद्दीन सोजवान नहीं पहुँचे ऐसे में कांग्रेस के अंदर ही दो से तीन ग्रूप जब देखने को मिल रह है इसका समापन होना बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि मुम्किन नहीं है लेकिन फिर भी आज जैसा कि इमरान जफर ने इस्तीफा दिया है अब ये घुलाम नवी आजाद के ग्रूप से आते हैं इसके अलावा क्या जीए मीर के ग्रूप में भी इतनी शदीद नाराजगी है क ये आने वाले दिनों में ये देखा जा सकता है कि जीए मीर के ग्रूप से भी नाराजगी का इज़ार किया जाए और वो इस्तीफा दे क्योंकि जीए मीर तो वक्तन फर वक्तन हमने देखा कि वो मुलाकात करते हुए और उन्हें बधाई देते हुए देखे गए देखे बिलकुल अलामती जो है जो है दिखाने का एक है और अंदर से कुछ और चल रहा है जीए मीर ग्रूप के भी कुछ लोग हैं जिनको लग रहा है ता कि उनको एक अच्छी प्रामिन्स दी जाएगी उनको किसी कमीटी का अजश या नंबर बनाए जाएगा लेकिन उन को नहीं मिला और वो बहुत खास लोग थे उनके साथ चल दे थे मैं आपको एक एक जाएग्जामपल देता हूं रविंदर शर्मा जो यह स्टोक्सवरसन चीफ स्टोक्सवरसन थे जेंके प्राजिश कॉंग्रेस कमीटी के और बहुत प्लोज माने जाते हैं जीए मीर के ल शामिल नहीं कियागा तो जाए जो अवराल सिनेरियो बन रहा है कॉंग्रेस में ज्यादा गम ही है खुशी कम है और तो क्या यह माना जाए गम के साथ खुशी लोटेगे या फिर यह गम मजीद बढ़ेगा आने वाले दिनों में कई और स्तीफों की जड़ी लग सकती है क् सना जो जिस तरह से हालाद बने हैं उसके हिसाब से लग रहा है कि जो यह रिजिगनेशन का फ्रंट चला है कॉंग्रेस में और बढ़ सकता है अगर हाई कमान को कुछ और फैसले और करना पड़ेगा हलांकि जो अज्यक्ष बनाए गाए विकार उसूल उनका हटाना तो मु सकती है कि जो नाराज लोग है यहां पर जोड़ दूँ कि सबसे बड़ी दिक्रत बुलामीपी आजाद के ग्रुप को मनाना कि उनको लगता है कि गलामीपी आजाद की असाथ गलत हुआ है उनका उनकी डिमोशन हुई है तहां वो जनरल सक्री रहें कांग्रेस के नैशनल सक्रीर है कई शाल में मिनिटर रहे हैं कि तमाम लेटरों को कैसे मनाती है ना सिफ लीडरों के बलकि उनके कार ककर के जो लीडर होते हैं 215 अमरृद के थी कारेकरता होते हैं अनमें भी नाराज गी देखी जा रही इसलिए स्विए स् wasnitrieLe qualche के जरिए समीर भट ने की हो सकता है कि समीतियां कुछ और बनाई जाए जिसमें इन तमाम लोगों को जगे दी जाए लेकिन फिलहाल खंबर ये है कि लगतार कॉंग्रिस के अंदर अंदरूनी कलह बनी हुई है और लगतार इस्तिफोकर सिलसला जारी बहुत शुक्रिया हमाइसा जुड लाथी में कश्मीरी पंडितों की हत्या की जारी है मानौता की हत्या के भराबर है और अपराधियों को फासी दी जानी चाहिए बुखारी के हुताविक दिल्ली हमेशा से बटवारे की राजनीती करती रही है लेकिन अब ऐसा नहीं चलेगा कि फिलालसी की साथ रुकेंगे छोड़े से ब्रिक के लिए कहीं जाए गमत बने रहे